नमस्कार दोस्तों, हार्दिक स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हड़प्पा या सिंधु सभ्यता से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। पिछले वीडियो वीडियो में मैंने अपने जो है भाग एक के बारे में, यानी वहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात किए थे। आज हम उसके आगे के क्रम में जो है देखेंगे कि और कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि अब तक जितनी भी परीक्षाएँ हुई हैं उनमें पूछे जा चुके हैं और आगे आने वाली आगामी जो परीक्षाएँ हैं उनमें उनके पूछे जाने की प्रबल संभावना है। दोस्तों, वीडियो पर जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है या आपके पास कोई सजेशन है, कोई सुझाव है तो प्लीज़ आप उसे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करें, जिससे कि मुझको ये पता चल पाए कि आप सभी को वीडियोस पसंद आ रहे हैं, तो मैं उसी के अकॉर्डिंगली और अच्छे वीडियोस बनाने की कोशिश करूँगा। दोस्तों देखते हैं इसमें अब क्वेश्चंस पे आते हैं अपने सीधे। इसमें दिया हुआ है जो पहला है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का आर्थिक जीवन किस पर आधारित था। कहने का मतलब है जो उनकी इकोनॉमिक लाइफ थी वो किस पर बेस्ड थी। तो हम देखने को हमको मिलता है कि याद रहे प्रमुख उनका जो व्यापार, जो व्यवसाय था वो अगर हम बात करें तो व्यापार था, जो है ट्रेड करना, नगरीय सभ्यता थी वो अलग की बात है। इसमें है कि आर्थिक जीवन किन चीज़ों पर बेस्ड था, आधारित था। तो वो था, अगर मैं बात करूँ एग्रीकल्चर की, पशुपालन उसमें था, शिल्प और व्यवसाय की बात थी और इसमें ट्रेड वाली बात भी थी। अगर मैं व्यापार की बात करूँ तो इसमें जो इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों टाइप के व्यापार होते थे। तो कृषि के तहत अगर हम बात करें तो कई सारे इन्होंने पशु पाल रखे थे, ठीक है, खेती करने के लिए पशुपालन में इन्होंने भी पाल रखे थे, उसमें कई सारे पशु थे। शिल्प व्यवसाय वाली बात, ठीक है, किस तरीके से का, कांसे और सब सारी चीज़ों की जो मृदभांड थे वगैरह ये लोग बनाते थे, उसका व्यवसाय करते थे। व्यापार में किस तरीके से ये जो है मोतियों का जो है आयात करते थे और किन किन चीज़ों का ये जो है निर्यात करते थे, वो सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड होंगी। आगे हम बात करते हैं मिट्टी के हल कहाँ से मिले थे। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो मिट्टी के जो हल थे वो बनावली से मिले थे। बनावली पड़ता है आपका हरियाणा में। नेक्स्ट पे आते हैं हम अपने घोड़े की अस्थियों का एकमात्र स्थल, जहां घोड़े की अस्थियों की प्राप्ति हुई थी सिंधु घाटी सभ्यता के तहत। तो जो घोड़े की अस्थियां मिलने का जो एकमात्र जो स्थल था वो था सुरकोटदा, जो कि कच्छ गुजरात में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें रंगपुर बंदरगाह कहाँ पड़ता है। मैंने अपने पिछले वीडियो में बात की थी कि वहाँ पर अगर सिंधु घाटी सभ्यता या Indus Valley Civilization की बात की जाए तो वहाँ पर चार बंदरगाह प्रमुख पाए गए थे। तो जैसे लोथल था, उसमें सुतकांगेडोर था, रंगपुर था। तो उनमें ये पूछा है कि जो रंगपुर बंदरगाह है वो पड़ता कहाँ पर है, ठीक है, कहाँ स्थित है, उस समय कहाँ स्थित था। तो अहमदाबाद गुजरात में जो है रंगपुर बंदरगाह पड़ता था। आगे हम देखते हैं इसमें मांडी और मांडा कहाँ स्थित हैं? ये जो दो उत्खनन स्थल हैं, मांडी भी था, मांडा भी था। इसमें पूछा है कि दोनों कहाँ पड़ते हैं, तो जो मांडी है वो उत्तर प्रदेश में पड़ता है, और अगर मैं मांडा की बात करूँ तो वो नॉर्दर्न में जो है, ये सिंधु घाटी सभ्यता का एकदम नॉर्थ नॉर्दर्न पार्ट था, ठीक है, एकदम उत्तरी भाग था। तो मांडा जो है जम्मू कश्मीर में पड़ता है। आगे हम बात करते हैं इसमें कालीबंगा स्थल के खोजकर्ता का नाम पूछा है कि कालीबंगा जो स्थल था उसकी खोज किसने की थी, तो इसकी खोज अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ तिरपन, नाइनटीन फिफ्टी थ्री, उन्नीस सौ तिरपन में की थी। अगर मैं बात करूं कालीबंगा की तो घग्गर नदी के किनारे जो है ये बसा हुआ था। घग्गर नदी को आज हम सरस्वती नदी के नाम से जानते हैं। वहीं अगर बात की जाए कालीबंगा स्थल था कहाँ पे, तो यह हनुमानगढ़ जिला राजस्थान में पड़ता है कालीबंगा। तो इसमें एक, तीन चार क्वेश्चन इसी में बनते हैं। खोजकर्ता का नाम अमलानंद घोष, किस नदी के किनारे, तो सरस्वती नदी थी, और कहाँ पर पड़ता है, ये क्वेश्चंस कई बार पूछा गया है कि कालीबंगा कहाँ पर पड़ता है, तो हनुमानगढ़ जिला राजस्थान में जो है ये पड़ता है कालीबंगा। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ अब इसमें मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा था। जैसा कि मैंने बताया मोहनजोदड़ो मतलब प्रेतों का टीला होता था उस समय, ठीक है। तो मोहनजोदड़ो की अगर बात करें तो सिंधु नदी के दाएं किनारे पर, ठीक है, यहाँ याद रहे रावी नदी के बाएं किनारे पर हड़प्पा था आपका, दाएं किनारे पर सिंधु नदी के मोहनजोदड़ो है, ठीक है, राइट बैंक पर जो है सिंधु रिवर के, इंदस रिवर के। तो इसमें अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट कि मोहनजोदड़ो पड़ता कहाँ पे है, तो ये लरकाना जो है पाकिस्तान में पड़ता है मोहनजोदड़ो। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों ही पाकिस्तान में है। आगे हम बात करते हैं इसमें कांसे की नृत्य करती हुई लड़की की मूर्ति, ठीक है, तो जो नर्तकी की मूर्ति एक तरीके से मैं बात करूँ कहाँ से मिली थी, तो वो मोह-, मोहनजोदड़ो लरकाना पाकिस्तान से ही जो है मिली थी हमको। नेक्स्ट, बनावली के उत्खननकर्ता कौन थे? बनावली जहाँ से वो हल वाली बात थी, हल मिला था जहाँ से, तो इसके उत्खननकर्ता कौन थे, तो आर एस बिष्ट साहब थे जो है नाइनटीन सेवेंटी फोर, उन्नीस सौ चौहत्तर में घग्गर नदी के किनारे, यह भी है घग्गर नदी यानी आज की सरस्वती नदी, ठीक है, ये हिसार हरियाणा में पड़ता है, हिसार डिस्ट्रिक्ट हरियाणा जो है राज्य, वहाँ पर बनावली पड़ता है। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ अफगानिस्तान के दो प्रमुख उत्खनन स्थल कौन से थे जो कि सिंधु सभ्यता से जुड़े हुए थे। याद रहे दो ही ऐसे उत्खनन स्थल थे जो अफगानिस्तान से मिले थे। एक तो आपका था सोरतुगई या सोरतुघई, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये टखर प्रांत में पड़ता था। वहीं जो दूसरा उत्खनन स्थल था वो था मुंडीगाक, जो कि कांधार में पड़ता था। केवल यही दो स्थल थे जो कि अफगानिस्तान से मिले थे। जैसा कि मैंने बात की, जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो तीन देशों में विकसित हुई थी, पाकिस्तान, भारत और अफगानिस्तान में। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं सूर, इसमें लिखा है सु, सुतकोटदा, लोथल, रंगपुर, रोजदी, देशलपुर, धौलावीरा।
ये जितने भी स्थल हैं ये किस राज्य से संबंधित हैं या ये कहाँ जो है स्थित है, कहाँ हमको देखने को मिलते हैं। तो जो सुतकोटदा है, लोथल की बात की जाए जो एक बंदरगाह था, रंगपुर बंदरगाह था, सीपोर्ट, रोजदी, देशलपुर, धौलावीरा, ये सारे के सारे जो है गुजरात राज्य से संबंधित हैं। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस आपके, कई सारे क्वेश्चंस इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। आगे हम बात करते हैं इसमें नौशारो उत्खनन स्थल कहाँ है। तो जो नौशारो उत्खनन स्थल है वो पड़ता है आपका बलूचिस्तान प्रांत में, पाकिस्तान में। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि नौशारो स्थल कहाँ पे पड़ता है। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ अब रहमान ढेरी स्थल कहाँ पर है। रहमान ढेरी, ढेरी करके इसको बोलते हैं, रहमान ढेरी स्थल कहाँ पे है। तो अगर रहमान ढेरी की बात की जाए तो पंजाब प्रांत जो है पाकिस्तान का, याद रहे भारत का पंजाब नहीं है ये, पाकिस्तान का पंजाब प्रांत, वहाँ पर रहमान ढेरी स्थल जो है मिलता है देखने को। आगे मैं बात करता हूँ बालाकोट उत्खनन स्थल कहाँ पर स्थित है। तो जो बालाकोट उत्खनन स्थल है वो बलूचिस्तान में पड़ता है, बलूचिस्तान प्रांत पाकिस्तान में। आगे देखते हैं इसमें जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं। तो जुते हुए खेत के साक्ष्य हमको बनावली से मिलते हैं, हिसार हरियाणा से, हिसार डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है हरियाणा राज्य में। आगे देखते हैं इसमें लिपस्टिक के साक्ष्य, बीड या गोला बनाने, बनाने के कारखाने का साक्ष्य, ये हमको कहाँ से मिलते हैं। तो लिपस्टिक ये इकलौता है जहाँ से लिपस्टिक के साक्ष्य मिलते हैं। ये बताता है सिंधु घाटी सभ्यता के औरतों के श्रृंगार की चीज़ों को, उसके बारे में बताता है लिपस्टिक का मिलना। तो इसकी अगर बात की जाए, गोला बनाने के कारखाने की बात की जाए, तो ये चहूदड़ो, ये याद है चहूदड़ो से जो है हमको मिला था, नवाब शाह जिला सिंध में पड़ता है ये, ठीक है, नवाब शाह जिला सिंध में। आगे बात करते हैं हम इसमें। नेक्स्ट इसमें दिया है कि जल संचयन जलाशय बैलों की जोड़ी और एक नग्न मानव के अवशेष कहाँ से मिले हैं। तो धौलावीरा गुजरात, कच्छ में पड़ता है, कच्छ में गुजरात से मिले हैं धौलावीरा से, ठीक है। यानी कि जलाशय वाली बात जो है, बैलों की जोड़ी, नग्न मानव, ये सारे के सारे धौलावीरा से देख, आ, मिले हैं हमको। नेक्स्ट में बात करते हैं कांस्य रथ, रथ की प्राप्ति कहाँ से हुई। तो कांसे के रथ की जो प्राप्ति हुई थी वो दायमाबाद अहमदनगर महाराष्ट्र से। नेक्स्ट इसमें दिया है सिंधु घाटी सभ्यता के तहत भारत के सबसे बड़े शहर राखीगढ़ी के उत्खननकर्ता कौन थे। याद रहे सिंधु घाटी सभ्यता के तहत सबसे बड़ा शहर था मोहनजोदड़ो, लेकिन इसमें लिखा हुआ भारत के सबसे बड़े शहर, तो वो था राखीगढ़ी, ठीक है। तो उसके उत्खननकर्ता का नाम पूछा है, वो थे सूरजभान, 1969 में इन्होंने उत्खनित किया था। घग्गर नदी के किनारे है राखीगढ़ी, हिसार हरियाणा में पड़ता है। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ दोस्तों इसमें दस अक्षरों या चिन्हों वाले बड़े आ, बड़े आकार का एक शिलालेख कहाँ से मिला है, तो वो धौलावीरा से मिला है। नेक्स्ट है इसमें कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं लहुरा देव से सबसे पहला वाला, और द्वितीय जो था वो मेहरगढ़ से मिला है हमको।
अगले में है भूकंप के साक्ष्य, जली चूड़ियाँ की बात की जाए अगर अगर तो या शिवलिंग की बात बात की जाए तो ये सारे के सारे हमको कहाँ से मिले हैं, तो वो कालीबंगा से देखने को हमको मिले हैं, ठीक है। जो लोथल कालीबंगा, लोथल गुजरात से, कालीबंगा यानी आपका राजस्थान से। तो भूकंप के साक्ष्य, कालीबंगन ये बैंजल उसी से संबंधित है, चूड़ियों से ही। तो भूकंप के साक्ष्य, जली चूड़ियाँ, शिवलिंग, ये सारे के सारे हमको कालीबंगा से मिले थे। नेक्स्ट बात करते हैं सिंधु घाटी के लोग अपने फसल की बुआई कब करते थे। तो याद रहे जब बाढ़, अक्सर बाढ़ आती थी तो जब बाढ़ का पानी उतर जाता था तो नवंबर में जो है ये अपने फसल की बुआई करते थे, वहीं मार्च और अप्रैल में इसको ये जो है काट लेते थे, ठीक है। तो याद रहे जब बाढ़ का पानी उतरता था तो नवंबर में ये बुआई और मार्च अप्रैल में उसकी कटाई। आगे इसमें देखते हैं पशुपालन के तहत और अन्य कौन से पशु और जानवर थे जो उस समय जो है देखने को मिले सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान। तो इसमें कुबड़ वाला बैल ये भी मिला था, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें एक सिंगी पशु, सिंगी वो सींग की बात है, ठीक है। एक सिंगी पशु मिला था, हाथी था इसमें, कुत्ता था, भैंस, ठीक है। अगर मैं लोमड़ी की बात करूं वो भी इसमें था, चीता, बाघ, कौवा, सांप, ये सारे के सारे जो है उस समय मिले थे, इनके साक्ष्य उस समय देखने को मिलते हैं। वही अगर कम महत्वपूर्ण पशुओं में बात की जाए तो हम अक्सर बात करते हैं कि गाय के अवशेष नहीं मिले थे, जैसा कि हम जानते हैं, लेकिन कम महत्वपूर्ण पशुओं में जो है गाय, ऊंट और शेर के भी अवशेष जो है हमको देखने को मिलते हैं। अज्ञात पशुओं में जो है घोड़ा था। तो सिंपल सा है, कहते हैं कि बैल का साक्ष्य मिलता है, लेकिन दूसरी तरफ कहते हैं कि जो है गाय का साक्ष्य नहीं मिलता। तो ये तो एकदम अपोजिट वाली बात हो गई कि बिना गाय के बैल कहाँ से। तो आ, फिलहाल कम महत्वपूर्ण पशु में गाय, जो गाय है उसके अवशेष हमको देखने को मिले हैं। आगे मैं बात करता हूँ इसमें मनका क्या है। इसमें हम जो मनका होता था वो मोती की माला, जिसका व्यवसाय यह लोग करते थे, ठीक है। तो मोती की माला जो होती थी वो उसको हम बोलते थे मनका, ठीक है, उस समय। लास्ट में इसमें देखते हैं प्रमुख व्यापारिक शहरों के अंतर्गत अगर मैं बात करूँ दिलमुन, माकन, मेलुहा, इनका आधुनिक नाम क्या है। कई बार ये पूछे गए हैं कि ये दिलमुन क्या है, आज का नाम क्या है, माकन का आज का जो आधुनिक नाम है क्या है, मेलुहा का आधुनिक नाम क्या है। तो अगर दिलमुन की बात की जाए जिसको आज हम बहरीन के नाम से जानते हैं, वह व्यापार के अंतर्गत। माकन की बा, बात की जाए तो वो है मकरान। और अगर मेलुहा की बात की जाए तो उसको आज हम मोहनजोदड़ो या मोहनजोदड़ो को अब हम जो है ये आपका पाकिस्तान में पड़ता है, तो मोहन जो, जो मेलुहा है उसको मोहनजोदड़ो के नाम से जानते थे। तो इस तरीके से जो इंडिया का व्यापार था वो यहाँ पर मेलुहा, माकन की बात दिलमुन और यहाँ इन सारी जगहों से जो है व्यापार होता था। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चंस तक हम रुकते हैं। आगे के वीडियोस में हम और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। आप सभी से अनुरोध है कि स्क्रीन पर आ रहे बाएं और दाएं साइड के वीडियोस को ज़रूर देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो नोटिफिकेशंस हैं, जितने भी वीडियोज़ मैं अपलोड कर रहा हूँ उन सब की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।